सारी उमर हम मर मर के जी लिए इक पल तो अब हमें जीने दो जीने दो सारी उमर हम मर मर के कि अच्छा में तुम सब को हमक दिया था ना किसने complete नहीं किया यह तो पुराना हो गया है ओ मेंने तुम सबको अकांड सा प्रोजेक्ट दिया था ना किसने complete नहीं किया आई लास्टर डेट है सर वो तो किसी नहीं भी कंप्लीट नहीं किया आप सबसे पुछ लो ये सर कर लिया तुमको पड़ाई करना नी है कूपी कंप्लीट करना नी है बुक लाना नहीं है प्रेक्टिकल देना नहीं है बस तुमको तो गेम्स खिला लो मैं कमीन सर ये दिल तेरी आँखों में दूबा पनचा मेरी तू महभूबा ये दिल तेरी आँखों में दूबा मैं कमीन सर मेरी क्लास में लेट इडियाच प्रेक्टों में दूबा पलुशन SIR, IT'S AIr POLLUTION तरहाद को वाप को माँुसों IKPREET, STAND UP! WHAT IS AIR POLLUTION? SIR, THIS IS AIR POLLUTION GET OUT OF MY CLASS! WHAT A MENALYS STUDENT when air is polluted by any human activity or resources is called air pollution oy oy Paskar यार ये भुककडों ने पूरा का पूरा टिफीन खाली कर दिया इडियाट्स ये क्या क्लास लगा कर रखी है कुछ समझ नहीं आता तुमको अब मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ जहां से सुनना Aforestation has A in his first letter and deforestation has D in his first letter Aforestation has 12 words and deforestation also has 12 words but अलग है Aforestation is Aforestation and deforestation is deforestation Aforestation is 12 words and Dforestation is 12 words Students Next period तुमाना फीजिस का पेपर है Ready हो जाओ देखो मैं सभी चीड बना के लाया हूँ तु यहाँ बेट जा तु वहाँ बेट जा मैं पीछे बेट जाता हूँ आज तो पुरी क्लास टॉप करेगी हिप हिप खुर्रे सर पिंक कलर का पेपर दो ना बेठ जाओ अरे नहीं नहीं इसकी क्या जरू होते है सार डक्टर उटा रहा था आपको क्या लगा यह क्या कर रहे हो बेटा सर मम्य पपा ने सीखा है कि पेपर से पहले भगवान को याद कर लना चाहिए जै गणीश जै गणीश जै गणीश दीवा यस यस क्या हो बेटा सर मुझे अंसर आ गया वाव बेटा फिर लिखो अरे यार सर बूल गई क्या है ये हाँ चल लिख लिख सर ये तो गलत है आज तो फिजिस का पेपर है और ये फिजिकल एजुकेशन की चीट ले आया अच्छा सर फिर ये फिजिकल एजुकेशन का पेपर कब है तू तो निकल क्लास है, पहली फुर्षाद में निकल वेलकम टू चेंग चुई कोचिंग क्लासेज यहां सबकी दुविधाओं का समधान होगा मैम, I have a doubt doubt clear, कोई और को doubt है क्या? मैम, बढ़वानी का capital क्या है? good question, good question अच्छे जलो लिखो बढ़वानी का capital है B मैम, कैसे? जो भी place होती है, उसका first capital letter ही उसका capital होता है अरे तुम तो पूछो, सारे places के capital मैं ऐसे ही बता दूँगे मैम, अली राजपूर A मैम, पाटी P मैम, मनवाला मैम, what is the advantages and disadvantages of exam? अच्छा अच्छा लिखो advantages first, exam is good second, exam shows that you are a card अरे हाँ यार, ये तो सोचा ही नहीं and third, exam के time ही हम भगवान को याद करते हैं अरे गजब, excellent disadvantages first, exam is good बट नीन दुड़ा देती है सही है, सही है second, exam के time हम तो भगवान को याद करते हैं पर भगवान हमको नहीं याद करते हैं मैम, एक पॉइंट में बताऊंगा हाँ बताओ, बताओ, यहाँ सब को बोलने के छूट है हम exam में paper में लिखते हैं paper पेड से आता है पेड काटने से global warming होती है इसलिए पेड बचाओ, exam हटाओ चलो अब नया chapter स्टार्ट करते हैं heading डालो, Electromagnetics अरे आज नहीं मैम, कॉल से पॉल लेंगे ना अरे मेरी बात तो अरे नहीं नहीं, आ चुट्टी, आ चुट्टी ठीक है, चुट्टी जाओ यहाँ से, कल से तुमारी क्लास ही बन तो मैं पढ़ना तो है नहीं, टीचर्स की रिस्पेक्ट करते हो नहीं यू दोंट इवन नो हाँ तो बहेव इन दे क्लास इस दो वर्स बैच एवर नहीं यार, यह हमारी गल्ती है चलो मैम को वापस लेकर आते हैं हम उमारे टीचर्स को बहुत परिशान करते हैं बट, they are our second parents वो उमें सही गलत की पेचान कराते हैं हमारी गल्ती पर ढाठते जरूर है पर अच्छे काहों पर प्यार भी देते हैं वो खुद पर ध्यान न देकर हम पर ध्यान देते हैं इतनी मेनद करते हैं ताकि हम कुछ बन पाए एक स्टूडेंट का दीन साथ बज़े शुरू होता है बट एक टीचर का दीन सुपर चार बज़े ही शुरू हो जाता है दोस्तो अगर एक टीचर चाता तो डॉक्टर इंजिनियर्स ये बन सकता था लेकिन आज उन्होंने अपने ड्रिम्स को सेक्रिफाइस कर दिया ताकि हम कुछ बन सके